नमस्कार, आप देख रहे हैं IDTV indradhanush और मैं हूं इंद्रा, झारखंड बिहार की पहली AI Anchor. आज मैं नीरल के साथ देश दुनिया की महत्वपूर्ण खबरें साझा करूंगी। इस कड़ी में पहली खबर दिल्ली से है। manipur हिंसा के मुद्दे पर आज कांग्रेस ने लोकसभा में मोदी सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पेश किया। कांग्रेस सदस्य गौरव गोगोई की ओर से यह प्रस्ताव लाया गया। प्रस्ताव को लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने चर्चा के लिए मंजूरी दे दी। विपक्षी गठबंधन इंडिया के घटक दलों की मंगलवार को हुई बैठक में केंद्र सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाने के बारे में फैसला हुआ था।
कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने गृह मंत्री अमित शाह को लिखे जवाबी पत्र में सरकार की कथनी और करनी में अंतर होने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी विपक्षी दलों की तुलना अंग्रेजों और आतंकवादी संगठन से करते हैं। दूसरी ओर गृह मंत्री अमित शाह विपक्ष से सकारात्मक रवैये की अपेक्षा रखते हैं। खड़गे ने गृह मंत्री को लिखे पत्र में कहा कि मुझे आपका 25 जुलाई को लिखा पत्र मिला, जो तथ्यों के विपरीत है।
केंद्र ने ईडी के डायरेक्टर संजय कुमार मिश्रा का कार्यकाल बढ़ाने की मांग को लेकर एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट का रुख किया है। इस मामले में 27 जुलाई को सुनवाई होगी। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक ईडी के डायरेक्टर के तौर पर एसके मिश्रा का कार्यकाल 31 जुलाई को खत्म हो जाएगा।
कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष rahulgandhi की राजनीतिक पारी पर एक पुस्तक आ रही है। इसका नाम strain burdens the politics and predicament of Rahul Gandhi है। इसमें उनकी राजनीतिक पारी की शुरुआत से लेकर भारत जोड़ो यात्रा तक के सफर पर प्रकाश डाला गया है। इस पुस्तक के लेखक सौगत श्रीनिवास राजू है। पेंगुइन रैंडम हाउस इंडिया की ओर से प्रकाशित इस पुस्तक में rahulgandhi के विचारों और नेतृत्व का विश्लेषण करने का प्रयास किया गया है।
अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन के एक वरिष्ठ प्रशासनिक अधिकारी ने कहा है कि manipur में दो महिलाओं पर हमले के वीडियो से अमेरिका स्तब्ध और परेशान है। उन्होंने कहा कि उनका देश न्याय दिलाने के भारत सरकार के प्रयासों का समर्थन करता है।
रांची की सिविल कोर्ट ने फिल्म अभिनेत्री amisha_patel पर 500 रुपए का जुर्माना लगाया है। अमीषा के खिलाफ चेक बाउंस और धोखाधड़ी के मामले में सुनवाई के दौरान जिरह के लिए आज की तारीख तय थी। केस दर्ज कराने वाले अजय सिंह की ओर से अदालत में एक गवाह पेश किया गया। अदालत ने amisha_patel के अधिवक्ता को गवाह का क्रॉस एग्जामिनेशन और जिरह करने को कहा, लेकिन उनकी ओर से इसके लिए समय की मांग की गई। इसके बाद अदालत ने उन पर जुर्माना लगाते हुए सुनवाई की अगली तारीख 7 अगस्त मुकर्रर की है।